Hello and Welcome to the World of Civil Goji Civil Engineer Training Institute में आप सभी का स्वागत है मैं सुधीप कुमार अगरवाल, structure designer और आप सभी के लिए Civil Goji अभी तक हमने देखते आएं कि Excel में कैसे barbending schedule बना सकते हैं एक advanced तरीके से कैसे barbending schedule को solve करें barbending schedule हमने देखा पूरा beam का solve किये Excel में साथी साथ हमने पूरा सीखा कि उसमें formula कैसे लगाते हैं हमने ये भी देखा कि उसकी final sheet कैसे बना सकते हैं अब ये सब पूरा सीखे हमने अभी सिर्फ ये नहीं सीख रहे हैं कि barbending schedule का कैसे बना है इसमें एक Excel के concept develop करें Excel में आप एक formula सीखते हैं वो multiple जगे use होता है Excel आपका हर एक जगे use होता है चाहे वो estimation हो, barbending schedule हो, quantity estimation हो, rate analysis हो साथी साथ ये software में भी help करते हैं आपको MSP में जो data आता है वो आपको Excel से ही मिलता है क्यों? उसमें estimation का data चाहिए रहता है quantity survey का data चाहिए रहता है इस तरह से आपको अलग-अलग data चाहिए मैं structure design करता हूँ e-tab में उसमें भी Excel का use करते हैं अभी तक हमने ये final sheet बनाना देखा पर तो इसमें थोड़ा सा part missing लग रहा है shape of bar, shape of bar नहीं दिख पा रहा क्या मतलब shape of bar हम क्यों दिखाने? जैसे top main bar बोलें तो top main bar की shape क्या है top extra की shape क्या है? bottom main bar की shape जो आपने sheet बनाया है उसी से clear हो जाना चाहिए अब इसको बनाते कैसे हैं? इसको बनाने के अलग-लग तरीके हैं आप Excel में direct बना सकते हैं, insert कर सकते हैं या फिर कहीं से image है उसको लाज़ते हैं जाफिर आप AutoCAD में भी बना के उसकी image ला सकते हैं अभी इसमें से कुछ तरीके आज देखेंगे करिया आपको लग रहा है कि और भी तरीके आपको जानना है तो comment कीजिए आपको और भी तरीके जानना है next lecture में वो भी include किया जाएगा अब देखते हैं shape of bar कैसे excel में ही बना सकते सबसे पहले हमें shape of bar कहां बनाना है shape of bar जहां बनाना है वहाँ पर focus किये वो जगा भी कम है तो उसको बढ़ा कर देते हैं जितने भी आपको row में shape of bar बनाना है उसको select कर लेते हैं पहले हो सकता है यह shape अलग लग जगे दिखेंगे depending upon excel version अभी मैं 2019 यूज़ कर रहा हूँ आप कोई और version यूज़ करेंगे तो अलग जगे दिखा सकता है shape में जाएंगे और line में जाएंगे जैसे autocad में line command होती है उसी तरह से यहाँ पर line पहले से बनी हुई है लाइन में क्लिक अब देखिए यह line बन रहे है अब मुझे सीधी line बनानी है हर दम तो आप shift दबा के कर सकते हैं जैसे आपके autocad में और तो है यहाँ पर shift दबा के करना है आप कहीं shift दबा के करेंगे तो देखेंगे 45 एंगल पर बनाता है हर एक यह पहले 0 एंगल हो गया यह 45 90 इस तरह से आपको पूरे में मिल सकता है तो यहां से एक shade बना देते हैं अब इसकी width बढ़ानी है तो इसकी width बढ़ानी है तो outline में जाएंगे shape outline में width में जाएंगे और थोड़ी सी बढ़ा देंगे 2.5 जनली में रखता हूं अब इसको color भी change कर देते हैं black कर देते हैं तो आपकी top में बार जैसी थी उसी सबसे इसको भी बना देते हैं देखेंगे जो dot दिख रहा है वहां पर click करेंगे और shift दबा के नीचे ले आएंगे फिर same outline में जा सकते हैं या फिर right click कर सकते हैं यहां में width में जाके बढ़ा कर दीजिए और color black दे देते हैं अब यही same width यहां पर भी रहेगी तो इसको copy का सकते हैं ctrl-c c ctrl-v अब आपने यह shape बन गया पंदो अभी यह shape थोड़े से तुकड़े में है जैसे यह एक अलग है यह अलग है और यह अलग है आपको तीनों को join करना है तो तीनों को select कीजिए control दबाके एक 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 पर click किए तो select हो गया right click कीजिए group में जाएं और group में click कर देंगे तो एक पुड़ा group बन गया अब मैं अभी change कर रहा हूँ उसकी position तो अलग लग जग है पूरे इखटा जाने है चाहे मैं size बढ़ाऊंगा तो भी इखटा होगा अब यह हुआ आपका top top main bar वैसी आपको top action बनाना है तो insert में click करेंगे फिर से वही shape में गए shift दबाके shape बना दिए shape of outline width बढ़ा दिए color दे दिए outline में गए width में गए और 2.5 और color change कर दिए तो इस तरह से आपकी shape of bar बन गई फिर इसको join करना है दोनों को click किए right click group में गए group कर दिए तो इस तरह से वह दोनों इखटा हो जाएगे अभी क्या होता है कई बार grouping में दिक्कत होती है तो उसके लिए एक और तरीका बताता हूं जिससे आपको grouping भी भी ना करना पड़े बहुत असानी से हो सकता है कि फिसे मैं जाता हूं इंसर्ट में शेप में और सपोर्ट टू क्लेश शेप देते हैं कि आपको वैसी लेंड दिक्रीश करनी है तो यहां क्लिक करेंगे और शिफ्ट दबाके पीछे आते जाएंगे कि वेट देते हैं कलर दे दिए वेट भी देते हैं 2.5 कि अब कई बाव होता है कि ग्रुप बनाने की कोशिश करते हैं और ग्रुप प्रॉपरली नहीं बन पाता तो उसके लिए आपको एक असान तरीका बताता हूं दोनों को सिलेक करेंगे, कट करेंगे, पेश करेंगे तो पेश जब करेंगे तो यहाँ पर एक कॉपी का ओप्शन आ रहा है कि कॉपी में क्या सेटिंग्स ही है तो यहाँ पर एस इमेज लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर देंगे तो अब यह इमेज बन गया है तो यह भी ए से सेपरेट होंगे जैसे मैं एक को बढ़ाऊंगा तो दूसरा इफेक्ट नहीं हो रहा है यह अन ग्रूप हो गये वापिस ग्रूप कर देता हूं अब बॉटम में बाव बनानी है बॉटम में बाव और टॉप में बाव वही है से पोजिशनिंग चेंज हो गई है तो चाहें तो आप इसी को कॉपी कर सकते हैं और यहां पेश कर दिए रोटेट का जो साइन दिख रहा है वहां से रोटेट कर दिजिए जो रोटेट का साइन इसी को कॉपी कर दिए वाटर में अग्षा मिडिल पार्ट में रहती है तो रहता कोड़ा कर देते हैं शिफ्ट दबाके बेटम एक्षा आपकी middle पार्ट में हो गई इससे identification करने में बहुत असान हो रही है कि आपकी shape of bar मतलब shape of bar से ही top main bar हमें पूरे में लग रही है top एक्षा किनारे किनारे में लग रही है इस तरह से बहुत असानी सा identification हो जा रहा है अब चलते श्रीरप के case में अब श्रीरप कही पर बना रहे हैं उसके बाद मैं दिखाऊंगा image कैसे insert कर सकते हैं इंसर्ट में गये shape में यहां पर एक rounded corner rectangle दिख रहा है वहाँ पर click करेंगे इस तरह से आपका shape बन जाएगा अभी जो shape बना हुआ है वह अंदर fill है मतलब उसमां अंदर color है तो shape fill में जाएंगे no fill कर देंगे यह कहीं आपको उपा option नहीं दिखता है तो यहां पर right click करेंगे यहां पर दिख जाएगा fill fill में जाएंगे no color कर देंगे फिर outline भी देंगे इसकी कुछ 2.5 और color change करते हैं ब्लैक में यह शिरफ अभी complete नहीं हुई शिरफ में अभी आपको add भी करना है शिरफ आपका ऐसे नहीं रहता line में गया है और hook length add कर दिए shape दे दिए color दे दिए अब यहां पर एक हुआ एक और बनाना है तो फिर select ctrl c ctrl v इस तरह से आपका शिरफ बन गया आप चाहें तो इसको भी group कर सकते हैं या फिर एक और तरीका बताया था मैं ctrl x करता हूं ctrl v और save as image हो सकता होगा आप लगको लग रहा है तो आप एक और बार practice करेंगे आपको बन जाएगा अब मैं आपको एक और तरीका दिखाता हूं इससे भी बहुत असान और उसमें बहुत साए complex तरीके बन सकते वह तरीका यह है कि आप net में image जून लीचे और उसको direct यहां पर insert कर लीचे जैसे मैं एक image दे रहा हूँ आपको यह आपको image डाउनलोड करना है तो उसका भी मैं link प्रोवाइट करूँगा आप वहाँ पर जाके sign up करेंगे और फिर यहां से image मिल जाएगे आपको आपकी कोई सीज़ भी image है उसको पहले paint में खोल दीजिए right click करते है open with paint अब जैसे मुझे two legs बनाना था कि सिलेक्ट में गए टू लग इस आपको पूरा स्लेक्ट कर लेते हैं तो लेक्रिश्ट अप सिलेक्ट हो गई Ctrl C copy हो गई बापेस एक्सल में आते हैं मैं यह आप नीचे पर पेस्ट करना चाहां होता हूं आप तो यहीं पर Ctrl भी कर देंगे पेश किए प्रसवा जूम आउट कर देते हैं इमेज बड़ी थी तो ऊपर आगें में इस इस आट जश्ट कर लेते हैं अपने ही साफसे साइज आपका यह तयार हो गया आपको डारेक्ट वहाँ पर शेप दिखाना है चाहिए आप वो कैसे भी दिखाने पर तो वो कोशिश ये करेंगे पूरे में पैटन सेम हो इस शेप का दिखाने इस कलर का दिखाने तो उपर से नीचे तक उसी सेम कलर उसी सेम पैटन करेंगे या फिर आप insert करें आप insert करें as an image तो आप उसी तरीकी के image पूरे insert करेंगे करेंगे करें आप ड्रॉ करें तो आप उसी तरीके का ही पूरा ड्रॉ करेंगे अब इसमें फाइदा क्या हो रहा है मुझे insert करने का करेंगें यहाँ पर अलग-अलग cases होते जैसे four-legged shrub तो बनाने में टाइम लगता तो यहां से इमेज बनाके रखाओ यह ले सकते या फिर आप इसी को इक पर्मेनेंट ड्रॉफ कर लीजे इसको सेथ अब कर सकते हैं इस तरीकी सर्व शेप of बार बना सकते हैं और ओर दूसर जैप है अपने ही साब से एज़स्ट कर देंगे बॉर्डल ले आता हूं जिससे आइडनिटिफिकेशन में असान हो तो इस तरह से आप बना सकते पूरे उसका शेप बाब बना सकते जैसे जैसे बाहर हैं उनका शेप दे सकते Microsoft में एक बहुत अच्छी चीज है कि आप एक जगे सीखते हैं वो दूसरे जगे भी help होता है कहीं आपको PowerPoint में यह चीजे बनाना है तो same concept भी PowerPoint में use होता है PowerPoint में भी ऐसी draw होता है उसमें ऐसी ही group होता है group करने के तरीके draw करने का तरीका same है कहीं हम एक चीज सीखते हैं जैसे Microsoft Excel में कुछ आपने formula सीखे तो formula क्या है tools है आपको कहां use करना है वो आपको सोचना पड़ेगा वो हर एक जगे use हो सकते हैं जहां पर भी repetition आ रहा है मतलब वो काम आपको बार-बार repeat करना पड़ रहा है तो उससे अच्छा आप उसको Excel में कर दीजे वो Excel में आप उसको command set कर सकते हैं formula set कर सकते हैं उसके हिसाब से वो अपने आप repeat होगा आपको यह पूरा सीखना है कि barbending schedule में Excel कैसे use होता है estimation में कैसे होता है billing में कैसे होता है और साथ ही साथ quantity survey में कैसे होता है rate analysis में आपको पूरा बताए जाएगा corporate training course में साथ ही साथ मैं आप लोग को एक और चीज बताना चाहता हूँ corporate training course की fees है 36,000 पर अभी lockdown के वज़े से हम समझे रहे हैं कि lockdown के वज़े से income थोई सी कम हो रही है उसके कारण वो सिर्फ 9,000 में मिल रहा है आपको course corporate training course से और ज्यादा सीखना है contact and tendering भी सीखना है तो आप enroll हो सक subscribe करना ना भूला है इसी तरीके के पूरे civil related videos आपके लिए available है हमाई channel में और भी upload होते रहेंगे बने यह सिविल गुरूजी के साथ जय हिंद जय भारत